दोस्तों शेहत और आवला दोनों ही सेहत और सौंदर्य गुलों से भर्तूर होते हैं इन दोनों का ही सेवन आपके लिए बेहद लापकारी होता है शेहत और आवले का मिश्रन तयार करके इनहीं साथ में लेने से इसके फाइवे दोगने हो जाते हैं आईए जानते हैं शेहत और आवले का मिश्रन कैसे तयार कर सकते हैं किसी जार को आप आधा शहद से भर लीजिए और फिर इसमें कुछ आउले डाल कर धक्तन बंद कर दे इस जार को कुछ दिन ऐसे ही छोड़ दे कुछ दिनों बाद आप पाएंगे कि बिलकुल घर में बने मुरब्वे जैसा मिश्रन तयार हो चुका है अब हम आपको बताते हैं कि शहद और आउले के मिश्रन को किस प्रकार इस्तिमाल करने से आपको लाब मिल सकते हैं इस मिश्रन को बालों में लगाने से बाल सुनदर, मुलायम और मदभूत होने लगते हैं आप इस मिश्रंग को कंडीशनर के तौर पर भी बालों में लगा सकते हैं शहित और आवले के मिश्रंग का नियमित रूट से सेवन करने पर आपको सौंदर या फाइवे मिलते हैं इसे चले से जुलियों और फाइन लाइन मितने लगती है और बढ़ती उम्र का प्रभाव चले पर नहीं मालूम पड़ता शहित और आवले के मिश्रंग का नियमित रूट से सेवन करने पर लिवस्वस्थ रहता है इस मिश्रंग के सेवन से एसविकी से राहत मेती है भूट बढ़ती है और पाचन में भी मदद मेती है इसकी मिश्रंग की एक बड़ी चम्मच खाने से सर्दीक खांसी और गले में खराश से जल्ब राहत मेती है और संप्रमन दूर होते है झाल